एवरीवन, आप सबको अपने इस चैनल पर स्वागत है। और देखिए neet 2024 जो एग्जामिनेशन कंडक्ट हुआ, चाहे फॉर्म फिलअप से लेकर रिजल्ट, रिजल्ट के बाद फिर काउंसलिंग, सारे विवाद होता चला गया। और इसी बीच में एक फिर से एक नया केस आ गया है जिसमें सीबीआई ने केस को रजिस्टर्ड किया है। क्या ये neet 2024 का केस एग्जाम जो हुआ या फिर जो इस छात्र एग्जाम में बैठे क्वालिफाई किए, क्या वो अब राहत की सांस ले सकेंगे? क्योंकि सीबीआई ने एक नया केस दर्ज किया है और वो केस दर्ज करके neet के पेपर में ही कहा गया है कि निशिका प्रेमस, निशिका यादव, ठीक है, सेकंड ईयर की स्टूडेंट है, उन्होंने उनको ये पकड़ा है, ठीक है, illegally appeared the DP Patil University on the my behalf of the another candidate, यानी दूसरे छात्र के, दूसरे छात्र के जगह पर यह छात्र बैठी थी, क्योंकि इसको जब जांच किया गया तो इसके फिंगरप्रिंट जो है वो बैठने वाले छात्र के नाम के फिंगरप्रिंट से मैच नहीं किया। ये बहुत बड़ी बात है कि आज भी स्कॉलर जब इतना स्कैम हुआ और सुप्रीम कोर्ट तक ये केसेस गई, उसके बाद भी अभी भी स्कॉलर पूरी तरह से बैठ रहे हैं, पूरी तरह से neet के एग्जाम को या कॉलेज में मेडिकल एग्जाम को लेकर नकेल अभी तक नहीं कसा गया है। तो कैसे उम्मीद किया जाए कि एनटीए के द्वारा से जो अब एग्जाम कंडक्ट होगा खास करके मेडिकल के लिए, neet के लिए, तो क्या वो फ्रेश होगा, विश्वास करने योग्य होगा? एक सवालिया निशान, क्योंकि सारे मामला आपके सामने ऑलरेडी है। तो सबसे पहले यहाँ पर बता दूं कि यहाँ पर जो, अ, निशिकांत यादव जी एग्जाम दे रही थी और उस एग्जाम में सेकंड ईयर की स्टूडेंट थी और दूसरे स्टूडेंट के यानी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट के जगह पर ये बैठी थी। ये एकदम सरासर गलत था। बाद में वेरिफिकेशन हुआ तो ये पकड़ी गई और सीबीआई ने फिर एक नया केस को रजिस्टर्ड किया, फ्रेश केस को, कि अभी तक जो है neet यूजी का जो, अ, घपला हुआ है या पेपर लीक मामला है या फिर उसकी जगह पर दूसरे कैंडिडेट बैठाया गया है, यानी कि अब पेपर लीक तो मामला था ही, अब कैंडिडेट भी बैठाया गया था, वो पूरा ड-, इस मामला में उजागर हुआ है। तो एक छोटी सी इंफॉर्मेशन था। चैनल जरूर सब्सक्राइब करोगे यार, चैनल जब नहीं सब्सक्राइब करोगे तो सही इंफॉर्मेशन आपको नहीं मिलेगा। और खास कर अब जो वीडियो आपके सामने अब आ रहा है वो neet के साथ-साथ आपके हित का, यानी छात्रों के हित के लिए जो वीडियो होगा, जो टॉपिक होगा, वर्ल्ड में जो बीत रहा है, वो सारी इंफॉर्मेशन और अच्छी वीडियो आपके साथ आने वाला है। तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन कर लो। जय हिंद, जय भारत।